तो कक्षा ग्यारहवीं के सभी विद्यार्थी, जिस घड़ी का आपको इंतजार था, जी हाँ, चार जनवरी का आपका रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री का एकदम रियल पेपर आ चुका है। देखिए, कई जिलों में आपका इस तरह का पेपर आ रहा है और कई जिलों में आपको इस तरह का पेपर भी देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। जो आपके जिले में जिस तरह का पेपर आ रहा है उसको आप ध्यान से समझिए, सारी चीज़ें क्लियर करूंगा, ठीक है। इससे मतलब नहीं है। देखिए, हमारे पास यहाँ पर भूगोल का पेपर भी है, यहाँ पर देखिए यही भूगोल का दोनों प्रकार का पेपर है, ठीक है। इसी तरह आपके पेपर भी मेरे पास पूरे उपलब्ध होते जा रहे हैं। जैसे जैसे पेपर आगे बढ़ते जाएंगे तुरंत ही आपके लिए जैसे पेपर उपलब्ध होते जाएगा तुरंत video बना दिया जाएगा। तो बिना किसी देरी के video को कर लेते हैं स्टार्ट, ठीक है। सबसे पहला जो प्रश्न है उसको ध्यान से समझेंगे हम। पहला प्रश्न बोल रहा है एक आदर्श गैस के रौद्रोष्म प्रसार में सदैव होता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक Q इक्वल जीरो क्या आ जाएगा, तीसरे का Q इक्वल जीरो, ठीक है। थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि सारी चीज़ें क्लियर से दिख-, दिखाई देगी। किस क्षार धातु का गलनांक न्यूनतम होता है, तो वो है सीजियम, सी एस, ठीक है। तेईस ग्राम एन क्यू में मोलों की संख्या की बात करें तो तेईस ग्राम एन क्यू में मोलों की संख्या कितनी होती, तो एक एकदम यहाँ पर राइट इसका रहेगा, ठीक है भैया। चलिए अगला देखते हैं। अब प्रश्न नंबर चार है, शुद्ध जल की मोलरता है, तो शुद्ध जल की मोलरता हो जाएगी पचपन दशमलव छः। ऊर्जा अभिक्रिया द्वारा नहीं बनाया जा सकता, तो ऊर्जा अभिक्रिया द्वारा मीथेन नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। यहाँ पर सी एच फोर। इनमें से किसका आकार सबसे बड़ा है, तो एल्यूमिनियम आ जाएगा, ए एल का। मार्स गैस है होती में होता है, मार्स गैस में मीथेन होता है, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दो जो है रिक्त स्थान है, जल अणु में, जल अणु में कौन सा संकरण है, तो एस पी थ्री संकरण है। कौन सा संकरण है, एस पी थ्री, ठीक है। बी एफ थ्री में कौन सा अम्ल है, तो यहाँ पर आ जाएगा लुईस अम्ल, लुईस अम्ल। ऊष्मा संरक्षण का जो नियम है ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम है, कौन सा नियम बनेगा, प्रथम नियम। देखिए एक बात यहाँ पर क्लियर कर दें कि यहाँ जो पेपर है वहाँ लगभग सभी जिलों में आने वाला है, कुछ जिलों में दूसरा प्रकार का पेपर आएगा, आप अच्छे से कंप्लीट करिएगा। हमारा उद्देश्य यही है कि आपको अच्छे अंक प्राप्त कराए जाए, ठीक है। टाइटेनियम का एच, इसमें नाभिक में न्यू, न्यूट्रॉन की जो संख्या है वो दो होगी। प्रेनिक प्रभाव को स्थायी प्रभाव है, स्थायी, ठीक है। दहन ऊष्मा का मान सदैव ऋणात्मक होता है, कैसा होता है, ऋणात्मक होता है। और सोडियम को किस में रखा जाता है, तो मिट्टी के तेल में रखा जाता है, तो यहाँ पर जाएगा मिट्टी के तेल में। चलिए अगला जो है वहाँ है क्वेश्चन नंबर तीन, और क्वेश्चन नंबर तीन में है सही जोड़ी, ठीक है। अब सही जोड़ी में पहला है आणविक सूत्र, तो आणविक सूत्र आपका जाएगा मूलानुपाती सूत्र पहले, द्विध्रुव आघूर्ण का मिलान आप करिएगा, ठीक है। यहाँ पर एक्सोल से एल्केन जो है वहाँ पर इसका यहाँ पर तीसरा आ जाएगा। चौथा जो है इसका चौथे का मिलान आप लिथार्जी से करिएगा। मैग्नीशियम पांचवा जो है, मैग्नीशियम का पांचवे का आ जाएगा क्लोरोफिल।
छठा जो है मुक्त मूलक, तो मुक्त मूलक है अनुचुंबकी, और अंतिम जो आ जाएगा जल योजित लवण आने वाला है। चलिए भारी जल का फॉर्मूला, भारी जल का देखिए, भारी जल का जो फॉर्मूला होता है वो होता है डी टू ओ, और एच टू ओ जो होता है वहाँ हमारे नॉर्मल जल का। डोलेमाइट का फॉर्मूले की बात करते हैं तो डोलेमाइट का जो फॉर्मूला है वो है आपका M G C O three, M G C O three into C A C O three. De Broglie देखिए तीसरा का तो एंथैल्पी हो गया है। डी ब्रोगली समीकरण देखिए लिख दीजिएगा आप, ठीक है। और रसायन विज्ञान के जो जनक है वह है लेवाजिए, लेवाजिए। उत्कृष्ट गैसों में इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है? तो वहाँ लगभग शून्य के बराबर होती है। और अंत है मुक्त ऊर्जा का संकेत आ जाएगा आपका कैपिटल जी, ठीक है। अब यहाँ से प्रश्न देखिए, बंध कौन से आप क्या समझते हैं, संकरण के दो प्रमुख नियम लिखना है, यहाँ पर इनकी आकृति और बंध कोण का मान भी आपको बताना है। चलिए इसके बाद में क्वेश्चन नंबर सेवन में जो है वहाँ देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन में देखिए निम्नलिखित की अनुनाद संरचनाएं बतानी है, विद्युत ऋणात्मक क्या है, गैस समीकरण लिखकर उसके संकेतन को स्पष्ट करना है, कैंसर के लिए उपयुक्त दो दव, प्रमुख दवाओं के नाम, इनमें से क्रियात्मक समूह के संरचना सूत्र लिखना है, ठीक है। यहाँ पर निम्नलिखित में से इलेक्ट्रॉन स्नेही केंद्र दर्शाइए। हाँ, मैग्नीशियम की परमाणु त्रिज्या सोडियम से कम क्यों होती है, ठीक है भैया, ये क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करेंगे तो देखिए समांगी उत्क्रमणीय अभिक्रिया को समझाइए, विषमांगी उत्क्रमणीय अभिक्रिया, ठीक है। बॉयल का नियम देखिए, बॉयल का नियम क्या है, इसका गणितीय व्यंजक आपको बताना है। एसआई डाल्टन, ठीक है, का आंशिक दाब का नियम लिखना है, और एस तथा पी ऑर्बिटल का आरेख। देखिए सिंपल सिंपल से प्रश्न है ये क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह के बाद में ये सत्रह भी हो चुका है आपका, और इसके बाद में यहाँ पर देखिए ये है आपका क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, और अंतिम जो है वहाँ है उष्मागतिकी का प्रथम नियम लिखना तथा साथ ही साथ इसके गणितीय व्यंजक करना है, और सिद्ध कीजिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर उन्नीस का अथवा रहेगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको रसायन शास्त्र का जो चार जनवरी का एकदम रियल पेपर है मैंने आपको बता दिया। फिर मैं बता दूं आपको दो प्रकार के पेपर चल रहे हैं, ठीक है, दोनों प्रकार के पेपरों को आप जरूर देखिएगा, वहाँ वीडियो नहीं देखा है तो इस तरह का उसका पेपर का फॉन्ट रहेगा, देख लीजिएगा, ठीक है। पेपर के फॉन्ट से मत समझिए, ठीक है, इसके अंदर जो क्वेश्चन है वो दोनों पेपरों के मिलाकर ही आपके mp board में आ रहे हैं, ठीक है। तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, नोटिफिकेशन ऑन करके रख लीजिएगा।